हेलो, स्वागत है आपका अपने चैनल Pratibha Gyan Pathshala में। गांधी जी और शास्त्री जी की जयंती पर कृतज्ञ राष्ट्र कोटि कोटि नमन। आज हम देश में बहुत ही हर्ष उल्लास के साथ में गांधी जयंती और लाल बहादुर शास्त्री जयंती मनाई जा रही है। सभी को इसके लिए उनको नमन करना चाहिए। उन्होंने देश के लिए अपने बलिदान को समर्पित किया था। देखिए, यहाँ पर शिक्षक भर्ती को लेकर बहुत ही अच्छी सूचना आ रही है। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आने वाली अपडेट आप तक पहुंचती रहे। प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर बहुत ही अच्छी अपडेट है। देखिए, सबसे पहले तो यह जान लीजिए कि प्राथमिक शिक्षक भर्ती में जिन अभ्यर्थियों के नियुक्ति पत्र रोके गए हैं उनसे संबंधित भी महत्वपूर्ण खबर है और आने वाली जो भर्ती है और जो काउंसलिंग है उसके बारे में भी आप जान लीजिए क्या है, क्या उससे संबंधित क्या अपडेट है। शिक्षा निदेशालय ने शिक्षक भर्ती में शामिल उन अभ्यर्थियों की रिपोर्ट तलब की जिनके चयन के बाद नियुक्ति पत्र रोके गए। यानी कि शिक्षक भर्ती में शामिल उन अभ्यर्थियों की रिपोर्ट तलब की गई है जिनके नियुक्ति पत्र रोके गए हैं, कि किस वजह से रोके गए हैं, उनके डॉक्यूमेंट में क्या कमी है, उनको देखने के लिए शिक्षा विभाग ने उनके रिपोर्ट तलब की है। रिपोर्ट आने तलब करने के बाद ही कहा गया है कि अपर शिक्षा निदेशक आर एल आर्या के मुताबिक हर मामले को देखने के बाद प्रकरणों का निपटारा किया जाएगा। इन दिनों सरकारी प्राथमिक भर्ती में काउंसलिंग कराई गई थी। काउंसलिंग के बाद भी विभाग की ओर से विभिन्न जिलों में कुछ अभ्यर्थियों का चयन किया गया। कुछ अभ्यर्थियों को चयन कर लिया गया, लेकिन कुछ अभ्यर्थियों को विद्यालय भी आवंटित किया गया। लेकिन ऐसे बहुत से अभ्यर्थी थे जिनके नियुक्ति पत्र रोक दिए गए। देखिए, यहाँ कहा गया है साफ ही साफ आप देखते हैं, लेकिन विभाग ने विभिन्न कारण बताते हुए उन्हें नियुक्ति पत्र नहीं दिए। विभागीय अधिकारियों का कहना है कि कुछ प्रकरणों में अभ्यर्थियों को आरक्षण का लाभ दिया जाए या नहीं, इसे लेकर स्थिति स्पष्ट क्या हुआ है, स्पष्ट नहीं हो पाई है। अपर शिक्षा निदेशक के मुताबिक सभी तेरह जिलों के जिला शिक्षा अधिकारियों से इस संबंध में रिपोर्ट मांगी गई है कि आप जो भी नियुक्ति पत्र रोके हैं उनसे संबंधित आप रिपोर्ट भेजिए, किस कारण से आपने कौन से डॉक्यूमेंट में ऐसी कमी है या फिर आरक्षण से संबंधित कौन से ऐसे डॉक्यूमेंट हैं जिनमें कोई त्रुटि है या फिर कोई कमी है, वो आप जल्द से जल्द रिपोर्ट भेजिए। सभी शिक्षा अधिकारियों से, सभी जिलों के शिक्षा अधिकारियों से रिपोर्ट मांगी गई है। प्रदेश में उनतीस सौ छः पदों पर होने वाली शिक्षक भर्ती में पहली और दूसरी काउंसलिंग के बाद तेरह सौ उनतालीस पद बचे थे। कितने पद बचे थे? तेरह सौ उनतालीस पद रिक्त बचे थे। आगे कहा गया है इसमें 27 सितंबर 2024 को तीसरी काउंसलिंग में छः सौ छियासी अभ्यर्थी पहुँचे। कितने पूरे ज़िले में, पूरे राज्य में कितने लोग पहुँचे? छः सौ छियासी अभ्यर्थी पहुँचे। तीसरी काउंसलिंग के बाद भी भर्ती के कुछ पद शेष हैं। कितने पद शेष हैं? अभी देखिए यहाँ पर आप लगा सकते हैं हिसाब कि आपके कितने पद अभी बाकी हैं। देखिए यहाँ तो तेरह सौ उनतालीस पद ये बाकी रह गए थे, इसमें से छः सौ छियासी पद भर चुके हैं। आप तेरह सौ उनतालीस में से छः सौ छियासी पद घटा दीजिए, उसके बाद ही जितने पद अभी बाकी हैं उतने पदों पर अभी पद रिक्त बचे हैं। यानी कि इन पदों को भरने के लिए अभी तीसरी काउंसलिंग के बाद भी यानी कि 650 पद प्लस बचे हैं, यानी कि साढ़े छः सौ पद प्लस बचे पाए बचे हैं। अभी भी तीसरी काउंसलिंग हो चुकी है। चौथी काउंसलिंग में यदि विभाग की ओर से या प्रशासन की ओर से यदि अपडेट मिलती है और प्रशासन की ओर से निर्देश मिलता है कि चौथी काउंसलिंग कराई जाए तो उसमें चौथी काउंसलिंग भी देखने को मिलेगी। और आपकी नेक्स्ट भर्ती तो आपको पता ही होगा दिसंबर में कराने का निर्णय लिया गया है। तीसरी काउंस तीसरी काउंसलिंग हो चुकी है और चौथी काउंसलिंग होने की संभावना है और आगे भी आपकी जो नेक्स्ट भर्ती है वो दिसंबर में आने की संभावना पूरी पूरी है। आप दिसंबर की तैयारी करते रहें। देखिए उनको नियुक्ति पत्र में जो भी हैं डॉक्यूमेंट में कमी है उनको देखकर उनको नियुक्ति पत्र दे दिए जाएंगे। जो भी अभ्यर्थी ऐसे हैं जिनको अभी ज्वाइनिंग लेटर नहीं मिला है, नियुक्ति पत्र नहीं मिला है, उनके जिलों के शिक्षा अधिकारियों से रिपोर्ट मांगी गई है कि आप उनकी रिपोर्ट भेजिए, क्या उनमें त्रुटि पाई गई है, क्या उन ऐसी क्या कौन सी कमी है, क्या कारण है जिस कारण उनका नियुक्ति पत्र रोका गया है। तो ये इसमें भी कमी पाई गई है। देखिए इसमें आगे दिखाता हूँ मैं आप। देखिए यहाँ पर निदेशालय के रोके गए नियुक्ति पत्र के संबंध में मांगी रिपोर्ट, रिपोर्ट मांगी गई है इसमें कि क्या वजह है, क्यों नियुक्ति पत्र नहीं दिए गए हैं, ये इस संबंध में रिपोर्ट मांग ली गई है। ये आज की महत्वपूर्ण अपडेट थी। आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद।